लोगों ने laziness को failure से connect किया है मतलब कोई इंसान failed है fail होता है तो उसके लिए is equal to lazy बना दिया क्या यह ratio यह equation failure is equal to laziness सही है या नहीं failure is equal to laziness यह सही गलत है क्या गलत है इसमें failure laziness की वैसे failure आ सकता है कि नहीं लेकिन सारा failure से laziness की वैसे है कई सारे लोग है जो active है लेकिन fail होतने है और कई सारे ऐसे भी लोग हो सकते है जो lazy है लेकिन successful है हां वह बहुत कुछ और successful हो सकते थे लेकिन अभी इतने successful है successful है लेकिन lazy है तो failure is equal to laziness के equation बनाने से आदमी problem को समझी नहीं रहा है अब वो solve कैसे करेगा उसने equation ही wrong बना दिया failure और laziness same नहीं है laziness cause of failure है laziness के वज़ा से सुस्ती की वैसे failure आते हैं लेकिन सारे failure सिर्फ laziness की वैसे नहीं है तो मिसाल के तौर पर दो लोग दिख रहे हैं successful एक failure और successful को देखे कहें कि यह तो बहुत active आदमी है और तुम तो बहुत lazy इंसान हो क्योंकि तुम failure हो तो यह क्या है मामला यह failure का definition ही बहुत बड़ा problem है failure का definition बहुत बड़ा problem है क्योंकि इसकी वज़ा से success पहुंचने में barrier है जब failure का आदमी ना समझे failure का गलट definition हो कि failed कौन है मालूम है failed कौन है यह हमारे society के अंदर wrong definitions की वज़ासे दुनिया भर का mental problems create करते हैं लोगों के लिए कितने सारे लोग stress और परेशान जंदगी जीते हैं यह wrong definitions की वज़ासे तो failure किसे कहते हैं यह बात भी समझना बहुत ज़रूरी जो हम failure के तालुक से जब topic देखने वाले हैं कल success और failure के तालुक से कैसे कामयाब बनें कैसे failure से बचें तो यह topic जब देखेंगे तो तब हम उस सही डागनोज नहीं कर रहा है problem को प्लस टीवी आज ही डिमांड करें आए प्लस टीवी फ्री टो एर और इंडियन रजिस्टर चैनल है